Upper G I endoscopy, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, upper G I endoscopy basically upper gut को विजुअलाइज करने के लिए करते हैं। अपर गट में फूड पाइप, स्टोमक और छोटी आंत को विजुअलाइज करने के लिए करते हैं। तो वेरियस जी I T की जो बीमारियां हैं, जैसे फूड पाइप से रिलेटेड बीमारियां हैं, स्टोमक से रिलेटेड बीमारियां हैं और छोटी आंत से रिलेटेड बीमारियां हैं, उनका डायग्नोसिस भी करते हैं और उसका उसके अकॉर्डिंगली इलाज भी upper gi endoscopy के द्वारा किया जाता है। तो फूड सबसे पहले मैं फूड पाइप से रिलेटेड बीमारी की पे आता हूँ। फूड पाइप से रिलेटेड बीमारी हो सकता है जैसे बार बार खाना अटकना, लगातार खाना अटक सकता है और बीच बीच में छोड़ छोड़ करके खाना अटक सकता है। खाना अटकने में दो पॉसिबिलिटी हो सकती है। एक तो हो सकता है कि बार बार अल्सर होने की वजह से खाने की नली में थोड़ा सिकुड़न भी हो सकता है, और दूसरी पॉसिबिलिटी रहती है अगर उम्र ज़्यादा है तो उसकी वजह से फूड पाइप में कई बार कैंसर हो जाता है, गांठ हो जाता है, तो उसकी वजह से खाना अटकने लग जाता है। तो उसका हम डायग्नोसिस भी endoscopy के द्वारा करते हैं। तो endoscopy में गांठ दिख जाती है और उससे वहाँ से टुकड़ा ले लेते हैं, बायोप्सी ले लेते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग क्लियर हो जाता है कि टाइप ऑफ कैंसर, कि किस तरह का कैंसर है, और उसके अकॉर्डिंगली उसका इलाज होता है। दूसरी फूड पाइप से रिलेटेड बीमारी होती है गर्ड, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज, जिसमें एसिड होता है वो स्टोमक से फूड पाइप में बार बार रिफ्लक्स होता है और पेशेंट को रिट्रोस्टर्नल बर्निंग होती है। तो उसका डायग्नोसिस करते हैं कि फूड पाइप और स्टोमक के बीच में क्या प्रॉब्लम है। कई बार वहाँ पर एक वाल होता है, लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर बोलते हैं, वो खुल जाता है, हाइटस हर्निया होता है, तो उसका डायग्नोसिस भी करते हैं। उसकी वजह से फूड पाइप में अल्सर तो नहीं हो रहे हैं, उनका डायग्नोसिस upper gi endoscopy के द्वारा किया जाता है। सेकंड मैं आता हूँ कि स्टोमक से रिलेटेड प्रॉब्लम, स्टोमक से रिलेटेड प्रॉब्लम भी upper gi endoscopy के द्वारा उसका डायग्नोसिस करते हैं। जैसे सच एज गैस्ट्राइटिस हो सकता है, स्टोमक में अल्सर हो सकता है, स्टोमक का कैंसर हो सकता है, और स्टोमक और छोटी आंत में कई बार रुकावट हो जाती है, उसका भी डायग्नोसिस भी उसके द्वारा करते हैं। अगर गैस्ट्राइटिस होता है या अल्सर कुछ मिलता है तो उसका उसके अकॉर्डिंग हम उसका बायोप्सी लेते हैं और उसके हिसाब से उसका इलाज होता है। कई बार पेशेंट को प्रेजेंट करता है कि बार बार उल्टियाँ हो रही है, उल्टी में ब्लड आ रहा है, तो उसमें पॉसिबिलिटी रहती है कि स्टोमक के अंदर अल्सर हो सकता है, तो उस अल्सर का डायग्नोसिस भी upper gi endoscopy के द्वारा होता है। और फिर उसमें अगर ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है तो हम endoscopy के द्वारा उस अल्सर का इलाज करते हैं। वहाँ पर उसको अल्सर को जला सकते हैं endoscopy के द्वारा, वहाँ पर क्लिप लगा सकते हैं या कुछ इन दवा का इंजेक्शन लगा सकते हैं जिसकी वजह से ब्लीडिंग रुक जाती है। Then मैं आता हूँ कि कई बार छोटी आंत की वेरियस बीमारियाँ होती हैं, उनको भी upper gi endoscopy के द्वारा डायग्नोसिस करते हैं और उसके अकॉर्डिंगली उसका इलाज करते हैं। सच एज गेहूं के लिए एलर्जी होती है, सीलियक डिजीज़ नाम की बीमारी होती है जिसमें अब छोटी आंत के अंदर कुछ चेंजेज हो जाते हैं, एंडोस्कोपिक चेंजेज, और वहाँ से बायोप्सी लेकर के उसकी बीमारी को कंफर्म करते हैं। छोटी आंत का कैंसर हो सकता है, गांठ हो सकता है वहाँ पर, कई बार छोटी आंत में रुकावट हो जाती है कैंसर की वजह से, और कैंसर मान लो अनरिसेक्टेबल है तो वहाँ से बायोप्सी लेकर के उसमें बाईपास मतलब स्टेंट भी डाल सकते हैं हम छोटी आंत में, उसकी वजह से वो रुकावट दूर हो जाती है और खाना पीना लग जाता है पेशेंट।